हलो फ्रेंड्स वेलकम तो माय चैनल एई-ई-किचन्स फ्रेंड्स आज मैं सूपर डिलिशियस पाइनेपल शीरा यानि पाइनेपल हरलवे की रेस्पी आपके साथ शीर करूंगी जूकि बहुत ही आसान है बनाना इसके लिए हमें क्या क्या चाहिए देख लेते हैं इसके लि पाइनेपल पेस्ट वन काटोरी शूगर किश्विश थोड़े से नट्स और एक मैंने यहां पे लिया है केसर आप्शनल है आप डालना चाहें तो डाल सकते हैं अब एक पैन में हाफ काटोरी या फिर टू टेबल स्कून गी के टेसी गी के डालेंगे और सूजी को इसमें ब्राउन होने तक होनेगे इसको हमें गुल्डन ब्राउन होने तक इसी तरह फ्लेम स्लो करके कुख करना है 5 मिनट हो चुके हैं सूजी लाइट गोल्डन ब्राउन हो गई अब हम इसको एक प्लेट में निकाल देंगे इसको हम प्लेट में निकाल देंगे अब इसी पैन में पाइनेपल का जो हमने पेस्ट गनाया था वो लेंगे साथ ही हम कटा हुआ पाइनेपल भी डाल देंगे और साथ ही इसके शुगर भी आड़ कर देंगे शुगर भी आड़ कर देंगे साथ ही और इसको तब तक पकाएंगे जब तक शुगर मेल्ट ना हो जाए और जो पाइनेपल है वो थोड़ा सॉफ्ट हो जाए शुगर मेल्ट हो गई है फाइव मिनेट हो गए इसे कुख होते हुए और पाइनेपल भी सॉफ्ट हो चुके है अब हम इसमें टूक टोरी वाटर की आड़ कर देंगे थोड़ी सीस में केसर की पत्यां भी आड़ कर देंगे और साथ ही जो हमने सूजी रोस्ट करके रखी थी वो भी डाल देंगे और इसको गाड़ा होने तक इसी तरह से पकाएंगे देखे गाड़ा होना शुरू हो गया है अब हम इसमें छोटी इलाइची पाउडर डाल देंगे थोड़ा सा तक इसका फ्लेवर और भी अच्छा हो जाएं हलवा गाड़ा हो चुका है अब हम इसमें नट्स आड़ कर देंगे थोड़े से हम रख लेंगे उपर गाणिश करने के लिए इसी तरह से किश्मिश भी आड़ कर देंगे अब मैं आपको सर्फ करके दिखाती हूँ रेडी है हलवा सर्फ करने के लिए उपर से इस तरह से जब हम देशी घी का हलवे के उपर डाल देते हैं तो बहुत ही यमी लगता है साथ ही हम जो ड्राय फ्रूट्स रखे थे वो भी स्प्रेड कर देंगे लीजे पाइनेपल शीरा रेडी है इसे हम स्पेशल गेस्ट आने पर बना सकते हैं जिनको पाइनेपल फ्लेवर पसंद होता है उन्हें ये बहुत ही पसंद आता है फ्रेंड्स मैंने इसे फूट कलर यूज किये बिना बनाया है अगर आप इसको कलर देना चाहते हैं तो आप पिंच येलो फूट कलर इसमें डाल सकते हैं ट्राय कीजिए आप भी और बताइए कोमेंट्स में कि आपको ये हलवे की रेसेपी कैसी लगी पसंद आये तो का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूले नेक्स्ट एक और न्यू रेसेपी के साथ मिलेंगे थैंक्स फर वाचिंग माई वीडियो